नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुदीप और आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाला हूँ do it today किताब की। अब ये किताब मैंने पढ़ी है किंडल पे, इसी कारण से मेरे पास फिजिकल कॉपी तो नहीं है, लेकिन मुझे क्या एक्सपीरियंस हुआ और इस किताब को पढ़ के मैंने क्या क्या सीखा, आपको क्या ये किताब खरीदनी चाहिए या नहीं, वो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा। पहले जान लेते हैं इसकी प्राइसिंग। पेपर बैग के लिए आपको वन एट्टी सिक्स रुपीज़ पे करना पड़ेगा, लेकिन किंडल के लिए सिर्फ ट्वेंटी नाइन रुपीज़ पे करना पड़ेगा, इसीलिए मैं किंडल के साथ जाना ही प्रेफर करूँगा। और इस किताब में टोटल पेजेस है, पेपर बैग में 256 एंड किंडल वर्जन में 117। हाँ, किंडल में थोड़ा सा पेज काउंट कम हो जाता है। ये किताब तीन सेक्शन में डिवाइडेड है। पहला है ओवरकमिंग प्रोक्रेस्टिनेशन, दूसरा है इम्प्रूविंग प्रोडक्टिविटी, तीसरा है अचीविंग मोर। शायद आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि किस पार्ट में किस बारे में डिस्कस किया जाएगा। पर्सनली मुझे सेकेंड एंड थर्ड पार्ट ज्यादा पसंद आया पहले पार्ट से। ऐसा क्यों, आपको थोड़ी देर में ही पता चल जाएगा। इस किताब के चैप्टर्स बहुत ही छोटे हैं। छोटे होने का एक कारण भी है, आप अगर ध्यान से पढ़ेंगे बहुत जगह पे आर्टिकल शब्द का उल्लेख मिलेगा, यानी कि ऑथर ने इस किताब में बहुत सारे उनके वेबसाइट से ही आर्टिकल्स इंक्लूड किए हैं। अब क्या यहाँ पे इस किताब के लिए उन्होंने कुछ लिखा भी है या फिर ये एक सिर्फ कंपाइलेशन है आर्टिकल्स का, ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन हाँ, आर्टिकल्स हो या फिर जो हो, आपको कुछ चीज़ें तो जानने को यहाँ से मिलेंगी ही। अब क्योंकि आर्टिकल्स से लिया गया है इसीलिए लिंक्स बहुत सारे हैं, जो कि एक तरीके से अच्छा भी है, एक तरीके से बुरा भी है। मुझे ये कुछ खास पसंद नहीं आया। एक मॉडरेट लेवल पे लिंक होना ठीक है, जैसे कि सेकेंड एंड थर्ड पार्ट में है, लेकिन फर्स्ट पार्ट में मुझे बहुत सारे लिंक्स देखने को मिले, जिससे कि जो पढ़ने का रिदम है वो डिस्टर्ब होता है। और यही है मेरे फर्स्ट पार्ट को कम पसंद करने का एक बहुत ही बड़ा कारण। फर्दर रीडिंग के लिए लिंक्स अच्छे हैं और मैं इसको स्वागत भी करता हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। अब मैं आपको मेरी रेटिंग्स देता हूँ। तो इसको राइटिंग के लिए मैं 4.9 आउट ऑफ 5 दूंगा, क्योंकि राइटिंग बहुत ही सिंपल है और आपको कोई इंग्लिश का प्रोफेसर नहीं बनना पड़ेगा इस किताब को समझने के लिए। फ्लो के लिए मैं 3 आउट ऑफ 5 दूंगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे बहुत सारे आर्टिकल्स को लिया गया है, इसी कारण से जो चैप्टर टू चैप्टर फ्लो है वो उतना अच्छा नहीं है। कंटेंट के लिए मैं इसको 5 में से 4 दूंगा और कंटेंट टॉप नॉच है, आपको बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें जानने को मिलेंगी। ओवरऑल इस किताब को मैं 4.5 आउट ऑफ 5 दूंगा। हाँ, मैं पहले दो चीज़ें बताना भूल गया था। पहला तो है do it today का पब्लिशर है पेंगुइन, और ये किंडल अनलिमिटेड में अभी मैं जब ये वीडियो बना रहा हूँ तो अवेलेबल है। अब आपको मैं बताता हूँ कि इस किताब से मैंने क्या सीखा है, मेरी क्या की टेकअवेज है।
Rules are good. We need a system. Create an evening ritual. Learn universal rules. Repeat the basics. Take rest. Read easy books on the evening. Create a mantra. Don't compete, create. Manage your attention, not time. Improve by 0.1%. Don't leave your comfort zone. शायद ये लास्ट वाला आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन एक बार किताब को पढ़िए, आपको सभी पॉइंट्स अच्छे से समझ में आ जाएंगे। अब मैं इस किताब को क्या रिकमेंड करता हूँ? बिल्कुल करता हूँ। और किन को रिकमेंड करता हूँ? जो सेल्फ हेल्प books को पढ़ना पसंद करते हैं या फिर जो सेल्फ हेल्प book पढ़ना स्टार्ट करना चाहते हैं, उनके लिए मैं इसको सजेस्ट करूंगा। और एकदम जो बिगिनर्स है उनके लिए तो ज़रूर ही करूंगा, क्योंकि इसका जो लैंग्वेज है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आज का ये वीडियो कैसा लगा जरूर मुझे बताना, और अगर आपने ये किताब पढ़ लिया है और फिर से रिविजिट कर रहे हैं इस वीडियो को तो कमेंट करके बताना आपको ये किताब कैसी लगी। आज का ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलना। आपके साथ फिर से मुलाकात होगी शायद किसी और एक वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।